हेलो दोस्तों, मैक्स है और आज के इस video में मैं बात करने वाला हूँ China Orange के पौधे के बारे में। China Orange के पौधे को लगाया कैसे जाता है, यदि आप पॉट में लगाना चाहते हैं या किसी और जगह पे लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाना चाहिए और इसके लिए हमें कितने दूर पे खोदना है और कितने नीचे तक खोदना है, खोदने के लिए हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, सारी जानकारी आप लोगों को is video में mil jayegi. यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें। तो चलिए is video को प्रैक्टिकली स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले काम क्या करना है, जो कि देख सकते हैं ये कितनी ज़्यादा दूर में फैला हुआ है, तो इसको कुछ इस तरीके से रस्सी की सहायता से बांध लेंगे। इसकी सारी टहनियों को बांध लेना है जिससे कि खोदते वक्त हमें बहुत ही आसानी हो। तो कुछ इस तरीके से अगर आप लोगों का टहनी फैली हुई है तो कुछ इस तरीके से बांध देना है। तो अब हम बात कर लेते हैं कितनी दूरी पे खोदना है। कम से कम आप लोगों को चार इंच की दूरी पे खोदना है। ऐसे ही चारों तरफ से आप लोगों को निशान लगा लेना है। फिर इसके बाद कुछ इस तरीके से गोला करके निशान लगा लेना है। नए लोगों को कुछ इस तरीके से खोदना है, ये टिप्स हैं। निशान लगाने के बाद कुछ इस तरीके से खुरपी की सहायता से आप लोगों को खोद लेना है। अब मैं बात करता हूँ कि कितने नीचे तक का खोदना है। आप लोगों को ये ध्यान देना है कि जितना निशान लगाया है उसके अंदर नहीं खोदना है, उसके बाहर ही खोदना है। और ध्यान देना है कि इसकी जो मिट्टी है उसमें ना लगने पाए और जो इसकी जड़ें होंगी वो बाहर की काट देनी है और जो गोले के अंदर आ रही होंगे उन्हें नहीं काटना है, सिर्फ हमें गोले के बाहर वाले एरिया में ही काटना है। और इसके जड़ बहुत ही हार्ड होता है तो आप लोगों को बहुत ही सावधानी से काटना है। अब बात करता हूँ कि कितने नीचे तक हमें खोदना है। तो देख सकते हैं कम से कम छः से सात या आठ इंच तक नीचे खोदना है, जैसा कि देख सकते हैं। आप लोगों को कुछ इस तरीके से गड्ढा कर लेना है और उसके बाद कुछ इस तरीके से खुरपी की सहायता से तिरछा कर कर भी नीचे खोद लेना है, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे। अब मैं आप लोगों को थोड़ा और करीब से दिखाता हूँ। जैसा कि देख सकते हैं जो इसके जड़ थे बाहर वाले, उनको मैंने काट दिया और देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जड़ लगे हुए हैं तो उन्हें काट देना है। और इसके जड़ देख सकते हैं, ये जड़ बहुत ही हार्ड है, लेकिन मोटे नहीं है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा हार्ड है। और देख सकते हैं कुछ उतना नीचे गड्ढा कर लेने के बाद चारों तरफ से कुछ इस तरीके से पेड़ खोद लेना है। और देख सकते हैं कितना अच्छा पौधा निकला है। और इसे ध्यान देना है कि इसकी पिंडी ये ना फूटने पाए, यदि ये फूटता है तो हमारा पौधा सूखने के चांस बहुत होते हैं। फिर एक तेज़ चक्कू ले लेना है। अब इस चक्कू का क्या काम आएगा कि जो बोरी है हमारी उसे फाड़ने के काम आएंगे। तो कुछ इस तरीके से बोरी ले लेना है फिर उसके बाद इसकी जो पिंडी है बोरी के ऊपर रख लेना है। थोड़ा मैं बोरी को फैला लेता हूँ। फिर उसके बाद पिंडी को कुछ इस तरीके से रख लेना है और इसे बहुत ही बराबर रख लेना है कि जो कि चारों तरफ से हमारी पिंडी बंध जाए। फिर उसके बाद बारी आती है इसके चारों तरफ कुछ इस तरीके से चक्कू से फाड़ने की। तो ऐसे ही चारों तरफ कुछ इस तरीके से चक्कू की सहायता से फाड़ लेना है और आप लोगों को बहुत ही ध्यान से फाड़ना है, कहीं चक्कू हाथों में ना लग जाए। तो मैं इसे थोड़ा चक्कू से फाड़ लेता हूँ, फिर मैं आगे बताता हूँ क्या करना है। तो उसके बाद क्या करना है, कुछ इस तरीके से एक दूसरे से बोरी को बांध देना है और इसको जो पिंडी है बहुत ही अच्छे तरीके से बंध जानी चाहिए। तो आप लोगों को कुछ इस तरीके से बांध लेना है। यदि आप लोग पोट में लगाना चाहते हैं तो पोट में भी लगा सकते हैं। हमें इस तरीके से लगाना है कि पोट में लगाना चाहते हैं तो पहली बात उसमें पोट में छेद होना चाहिए, फिर उसके बाद कंकड़ रखना है और हमें इस पिंडी को रख देना है और हमें उतना ही मिट्टी डालना है कि इसकी जो पिंडी है वो ही मिट्टी से ढक जाए। ना तो आपको ज़्यादा ऊपर करना है ना ही ज़्यादा नीचे करना है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग पोट में भी लगा सकते हैं। अब मैं इसे थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। तो देख सकते हैं हमने इसे बोरी में पैक कर लिया है। अब बारी आती है इसे लगाने की। तो हमें किस तरीके से लगाना है, अब बात कर लेते हैं गड्ढा। गड्ढा ना तो हमें ज़्यादा ऊपर करना है और ना ही ज़्यादा गहरा करना है। गड्ढा हमें उतनी ही साइज़ का करना है कि इसकी जो पिंडी है वो बस गड़ जानी चाहिए। ज़्यादा हमें नीचे और ज़्यादा हमें ऊपर नहीं करना है। तो आप लोगों को भी कुछ इस तरीके से गड्ढा कर लेना है अपने पिंडी के साइज़ के हिसाब से। तो देख सकते हैं मैंने कुछ इतना बड़ा और इतना गहरा गड्ढा कर लिया है। अब बारी आती है इसे लगाने की। तो कुछ इस तरीके से इसे रख देना है। फिर उसके बाद मिट्टी इसके चारों तरफ से गड्ढे में भर देना है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप लोगों को भी पौधा लगा लेना है। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आप लोग इस तरीके से पौधे खरीदना चाहते हैं तो ख़रीद सकते हैं। मैं अपना कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से जाकर डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।